अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my channel. आप लोगों ने मुल्तानी मिट्टी कई बार यूज़ की होगी, बट आपको बहुत अमेजिंग रिजल्ट नहीं मिले होंगे और आप लोगों को बहुत ज़्यादा ड्राइनेस का भी इशू रहता होगा। जिनकी Dry Skin है वो मुल्तानी मिट्टी यूज़ नहीं कर पाते, अपनी स्किन की टाइटनिंग नहीं कर पाते हैं, क्योंकि मड मास्क यूज़ करने के बाद ड्राइनेस होती है और Dry Skin पे ही बहुत ज़्यादा रिंकल्स आते हैं और उनकी टाइटनिंग बहुत ज़रूरी है। तो आज आप लोगों को ऐसे टिप्स और ट्रिक्स बताने हैं, आपकी स्किन वाइट भी होगी, आपकी स्किन टाइट भी होगी और आपकी स्किन पे ज़रा सी भी ड्राइनेस जो है ना नहीं रहेगी। तो हमने करना क्या है, सबसे पहले हम मास्क बनाने के लिए ले रहे हैं वाइटनिंग पाउडर काओलिन क्ले, ठीक है। काओलिन क्ले जो है ना वो आपकी स्किन को इंस्टेंट वाइटनिंग देती है। उसके साथ हम यूज़ करेंगे मुल्तानी मिट्टी। मुल्तानी मिट्टी ऐसा मैजिकल पाउडर है जो कि आपकी स्किन की क्लिनजिंग करता है, डेड सेल को रिमूव करता है और ब्लड सर्कुलेशन को बहुत अच्छा कर देता है। मैंने तकरीबन वन एंड हाफ टी स्पून इसमें ऐड किया। अर्गन ऑयल ये एक मेन इंग्रेडिएंट है जो आपके मास्क को बहुत अच्छा स्मूथ टेक्सचर देगा, आपकी स्किन पे ड्राइनेस नहीं आने देगा, आपकी स्किन पे इलास्टिसिटी देगा। अर्गन ऑयल का इस्तेमाल अगर आप अपनी स्किन पे ऐसे भी करते हैं एज अ मॉइस्चराइज़र तो Dry Skin वालों को बहुत मैजिकल रिजल्ट मिलने वाले हैं। अच्छा जी, अब बनाने के लिए जी मैं इसमें टोनर या फिर रोज़ वाटर हम ऐड कर सकते हैं, बट हमने ड्राइनेस की को कम करने के लिए टोनर का इस्तेमाल हाफ़ करना है। टोनर या फिर रोज़ वाटर अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो हाफ़ टोनर और हाफ़ वाटर ऐड करेंगे। और अगर हमें लगता है कि वन टीस्पून ऐड करने के बाद भी हमें पानी की ज़रूरत है या लिक्विड की ज़रूरत है तो हमने पानी ही ऐड करना है, फिर हमने उसमें रोज़ वाटर या फिर टोनर ऐड नहीं करना। और ओलिम का विटामिन सी टोनर इतना कमाल का टोनर है ना, इसको आप स्किन पे जब लगाते हैं तो आपकी स्किन पे इंस्टेंट ब्राइटनिंग आती है। अब आ जाते हैं जी नेक्स्ट स्टेप पे। यहाँ पे जी कैरेट क्रीम जो है ना वो आपकी स्किन को एक्स्ट्रा हाइड्रेट करती है और साथ ही साथ स्किन को ब्राइट भी करती है, स्किन को लाइट भी करती है। मैंने ओलिम की कैरेट क्रीम जो है वो अप्लाई कर ली। अब यहाँ पे जी कैरेट सीड ऑयल, कैरेट आपको पता है ना रूट होती है, तो ये आपकी स्किन को जितनी हाइड्रेशन देगी ना कोई भी और ऑयल जो है ना वो इतनी हाइड्रेशन नहीं दे सकता, मॉइस्चराइजिंग नहीं कर सकता, ठीक है ना। तो थोड़ा सा ऑयल लेना है आपने और अपने फेस पे अप्लाई कर लेना है। जैसे जैसे मैं बता रही हूँ इस तरह से आपने अपने फेस पे अप्लाई करते जाना है। अप्लाई करके आपने हल्का सा मसाज कर लेना है ताकि स्किन आपकी बहुत अच्छी मॉइस्चराइज हो जाए, सुपर मॉइस्चराइज हो जाए और ड्राइनेस बिल्कुल ख़त्म हो जाए। यानी इतनी मॉइस्चराइजेशन होनी चाहिए कि मसाज करने के बाद भी स्किन पे फील हो के ऑयल लगा हुआ है, ठीक है ना। उसके ऊपर आपने लगा देना है मास्क। अब आप ये देखें कि ना ही आपकी स्किन ड्राइनेस की तरफ जाएगी, आपका जो मास्क है वो जब ड्राई होगा तो आपकी स्किन को टाइटनिंग मिलेगी। टाइटनिंग ही हमें बेसिकली चाहिए। तो तकरीबन पंद्रह मिनट के बाद मैंने वॉश किया है। अब आप ये देखें कि गीले हाथ में आप लोगों को इसलिए दिखा रही हूँ कि स्किन पे ज़रा सी भी ड्राइनेस नहीं है, पानी इकट्ठा हुआ हुआ है, ऑयल ने स्किन पे ड्राइनेस नहीं आने दी। अब मैं आपको खुश्क करके दिखा देती हूँ कि स्किन की लाइटनिंग कितनी अच्छी हुई है। आप देखें कि पीछे से मेरा बाजू और मेरे हाथ में कितना फ़र्क है, स्किन की क्लिनजिंग कर देता है। दूसरा हाथ भी आप देख लें, क्लिनजिंग इतनी अच्छी होती है। मुल्तानी मिट्टी जो है ना, इससे अच्छा मास्क मैं कहती हूँ कहीं होता ही नहीं। मैं दुबई गई थी, वहाँ पे भी ना पार्लर्स में एज अ मास्क मुल्तानी मिट्टी को यूज़ किया जा रहा था। तो आप लोग भी ओलिम से मुल्तानी मिट्टी मंगवा लें, क्योंकि ओलिम की मुल्तानी मट्टी ऑर्गेनिक और प्योर है। अच्छा, अगर आपको आपकी एक्स्ट्रा Dry Skin है तो फिर कैरेट सीड ऑयल आप मास्क को यूज़ करने के बाद भी स्किन पे अप्लाई कर लें, आपकी स्किन बहुत अच्छी हाइड्रेट और मॉइस्चराइज हो जाएगी। दूसरे हाथ में और इस हाथ में आप फ़र्क देख लें। ना ड्राइनेस से डरें और ना ही मास्क लगाने से डरें। हर चीज़ को यूज़ करने के तरीके होते हैं, ये नहीं है कि हर चीज़ जो है वो हमारे लिए नहीं है, हम सब कुछ यूज़ कर सकते हैं बट कुछ ट्रिक्स को फॉलो करते हुए। अगर ये तमाम नेचुरल और ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स आप परचेज़ करना चाहते हैं तो ओलिम से परचेज़ कर सकते हैं। W W W dot Olim dot P K पे Order कर सकते हैं आप। इनकी वेबसाइट पे आपको और भी बहुत सारे डिस्काउंट मिल जाएंगे। लिंक मैंने मेंशन कर दिया, डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है। इस बार मुल्तानी मट्टी को इस तरीके से यूज़ करें और मुझे बताएं रिज़ल्ट कैसे मिले। मैं मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।